दोस्तों आज की हमारी इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं John Galsworthy के द्वारा लिखा गया एक प्ले जिसका नाम है Strife. इस प्ले के पहले मैं आपको Key Facts बताऊंगा और उसके बाद इसके Characters, उसके बाद इसकी समरी को दोस्तों आपको समझाता हुआ चलूंगा। तो सबसे पहले इसके कुछ Key Facts हैं, इनको हम समझ लेते हैं। दोस्तों Strife जो है John Galsworthy के द्वारा लिखा गया एक प्ले है, राइट। ये आपको ध्यान रखना है, ये एक प्ले है जो John Galsworthy ने 3 एक्ट में लिखा था। ये इंग्लिश राइटर हैं कौन? John Galsworthy, जिन्होंने ये Strife प्ले लिखा है। ये John Galsworthy के द्वारा लिखा गया दोस्तों थर्ड प्ले है, तीसरा प्ले है। इनका पहला प्ले था the silver box, उसके बाद इनका जॉय प्ले आया और उसके बाद इनका Strife आया। ये Strife प्ले जो है दोस्तों इनका बहुत ही ज्यादा सक्सेसफुल प्ले रहा है। दोस्तों इस प्ले को 1909 में लंदन के एक थिएटर में पहली बार परफॉर्म किया गया था, जिस थिएटर का नाम है the Duke of York's theatre. इसके बाद दोस्तों न्यूयॉर्क के एक थिएटर में the new, new theatre में परफॉर्म किया गया था। कब? 17 नवंबर को परफॉर्म किया गया था। I hope ये सारी चीजें आपको क्लियर हैं। दोस्तों अब मैं इसके बाद आपको इसके सारे के सारे Characters को समझा देता हूं। आइए दोस्तों इसके Characters को समझते हैं। सबसे पहले जान लीजिए दोस्तों, इस सारी कहानी की जो जड़ है वो एक फैक्ट्री में चल रही हड़ताल है। फैक्ट्री कौन सी है दोस्तों? ट्रेनार्था टिन प्लेट वर्क्स, ये इस फैक्ट्री का नाम है। इस फैक्ट्री के अंदर एक हड़ताल चल रही है, मजदूरों ने हड़ताल कर रही रखी है, इसके लिए ही दोस्तों ये प्ले लिखा गया है। ठीक, अब इस में दूसरा करेक्टर है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, मतलब कि दोस्तों इसमें कई लोग हैं, ये डायरेक्टर्स का एक ग्रुप है जो इस फैक्ट्री के डायरेक्टर्स हैं। इसके अलावा दोस्तों इन डायरेक्टर्स का एक चेयरमैन भी है जिसका नाम है दोस्तों जॉन एंथनी। ये जॉन एंथनी जो है बहुत ही अड़ियल इंसान है, मतलब जिद्दी किस्म के इंसान हैं। जिस बात को ये ठान लेते हैं उस बात को मनवाने के लिए पूरी कोशिश करते हैं। इनके पास दोस्तों अच्छा खासा एक्सपीरियंस है, लगभग 32 साल का इन्हें एक्सपीरियंस है। इसके अलावा दोस्तों इस फैक्ट्री में काम करते हैं एक मैनेजर जिसका नाम है फ्रांसिस अंडरवुड। ये दोस्तों इस ट्रेनार्था फैक्ट्री के जो हैं मैनेजर हैं। इसके अलावा दोस्तों इस फ्रांसिस अंडरवुड की एक वाइफ है जो दोस्तों जिसका नाम है एनिड, एनिड अंडरवुड। अब इस एनी, एनिड अंडरवुड के बारे में दोस्तों मैं एक और चीज बता देता हूं। जो ये जॉन एंथनी हैं, जॉन एंथनी की ये बेटी है एनिड अंडरवुड। ये जो है मतलब इनकी बेटी है और इन जॉन एंथनी का ये फ्रांसिस अंडरवुड जो है कौन है, दामाद है जो इस फैक्ट्री के अंदर काम करता है। लेकिन ये एनिड जो है एक हाउसवाइफ है, ये कहीं भी काम दोस्तों नहीं करती है। ये जॉन एंथनी एक जिद्दी किस्म का इंसान है, जितने जिद्दी किस्म के ये हैं, इनकी बेटी जो है इतनी ही अच्छी है, मतलब बिल्कुल अपोजिट है। गरीब लोगों के लिए ये एक सॉफ्ट कॉर्नर अपने दिल में रखती हैं। डेविड रॉबर्ट्स, डेविड रॉबर्ट्स जो है दोस्तों इस फैक्ट्री में जो वर्कर्स काम करते हैं फैक्ट्री के अंदर, उन सब का लीडर है डेविड रॉबर्ट्स। दोस्तों जब इसके इस फैक्ट्री के अंदर हड़ताल चलती है तो डेविड रॉबर्ट्स उनके लीडर के रूप में काम करता है। नेक्स्ट कैरेक्टर है दोस्तों साइमन हार्नेस, ये एक यूनियन ऑफिसर हैं। दोस्तों डेविड रॉबर्ट्स जो है मजदूरों की तरफ से शर्त रखते हैं, किसके सामने, फैक्ट्री के आ, सामने रखते हैं, मतलब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के सामने रखते हैं। लेकिन जॉन एंथनी जो हैं एक अड़ियल इंसान हैं, वो किसी भी शर्त को मानने के लिए रेडी नहीं होते। लेकिन रॉबर्ट्स जो है दोस्तों, डेविड रॉबर्ट्स जो मजदूरों को नेता है, उसने भी मजदूरों के हित में इतनी धांसू धांसू शर्तें रखी हैं जिसकी वजह से दोस्तों ये जॉन एंथनी किसी भी शर्त को नहीं मानना चाहता। लेकिन जो यूनियन ऑफिसर है साइन, साइमन हार्नेस, इसने क्या किया है दोस्तों, उन शर्तों में, डेविड रॉबर्ट्स की शर्तों में कुछ चेंजेस किए हैं और उन शर्तों को थोड़ा सा इजी बनाया है। लेकिन ज्यादा जो लाभदायक शर्तें हैं वो डेविड रॉबर्ट्स की हैं मजदूरों के लिए, लेकिन साइमन हार्नेस ने उन शर्तों को कुछ इजी बना दिया है। अब क्यों इन साइमन हार्नेस ने इन शर्तों को इजी बनाया वो हमें कहानी के अंदर पता चलेगा। एनी रॉबर्ट्स, एनी रॉबर्ट्स जो है दोस्तों ये डेविड रॉबर्ट्स की वाइफ का नाम है दोस्तों, जिसकी डेथ हो जाती है इस प्ले के अंदर भूख की वजह से। हड़ताल जब चलती रहती है तो एनी रॉबर्ट्स की डेथ हो जाती है दोस्तों भूख की वजह से। नेक्स्ट कैरेक्टर है दोस्तों एडगर एंथनी, ये दोस्तों जॉन एंथनी का बेटा है, राइट। इसके अलावा दोस्तों इसमें हमें देखने के लिए मिलेगा कौन, वर्कर्स देखने के लिए मिलेंगे। I hope ये सारे के सारे कैरेक्टर्स आपको अच्छे से दोस्तों समझ में आ गए हैं। अब मैं आपको समझा देता हूं इस कहानी को कि ये कहानी कैसे स्टार्ट होती है और क्या-क्या इस कहानी के अंदर चलता है। दोस्तों इस कहानी की शुरुआत होती है इस फैक्ट्री से, टनार्था फैक्ट्री से होती है। जब इस फैक्ट्री के अंदर एक हड़ताल चलती रहती है। अब दोस्तों फैक्ट्री की तरफ से जो जजमेंट लेने वाले व्यक्ति हैं वो हैं जॉन एंथनी, और मजदूरों की तरफ से जो जजमेंट लेते हैं, मतलब कि कोई भी शर्त रखते हैं मजदूरों की तरफ से, उनका नाम है दोस्तों डेविड रॉबर्ट्स। ये डेविड रॉबर्ट्स जो हैं फैक्ट्री के सामने, मतलब कि जॉन एंथनी के सामने कुछ ऐसी शर्त रखते हैं जो मजदूरों के लिए बहुत ही ज्यादा हितकारी हैं।
और जॉन एंथनी कोई भी शर्त मानने के लिए तैयार नहीं है मजदूरों की, इसीलिए मजदूर दोस्तों हड़ताल पर चले जाते हैं। अब कंपनी में जो हड़ताल हो रही है वो काफी लंबे समय से दोस्तों चलती हुई आ रही है ताकि कंपनी की कमर टूट जाए और डेविड रॉबर्ट्स ने जो मजदूरों के लिए शर्त रखी है उन शर्तों को कंपनी मान ले। अब जो है दोस्तों कंपनी के डायरेक्टर्स जो हैं वो अपनी कंपनी को लेकर चिंता करने लगे हैं कि जो हड़ताल है वो बहुत ही लंबे समय से चलती आ रही है, कहीं ऐसा ना हो हमारी कंपनी डूब जाए। वो बहुत ही ज्यादा चिंता करते हैं दोस्तों अपनी कंपनी के लिए और उन्हें ऐसा कोई भी रास्ता दिखाई नहीं दे रहा है जिससे कंपनी और मजदूरों के बीच में सेटलमेंट हो सके। और ये जॉन एंथनी जो है दोस्तों मजदूरों की शर्त के सामने दोस्तों झुकने के लिए तैयार नहीं है। बाकी के जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं वो तो एक बार को कंपनी की में जो काम कर रहे वर्कर्स हैं उनकी शर्त मानने के लिए तैयार हैं, लेकिन जॉन एंथनी उनकी शर्त मानने के लिए तैयार नहीं है। इसके अलावा दोस्तों कंपनी में जो काम कर रहे हैं मैनेजर जिनका नाम फ्रांसिस अंडरवुड है, ये भी फ्रांसिस अंडरवुड किसकी तरफ हैं दोस्तों, वर्कर्स की तरफ हैं, लेकिन ये खुलकर वर्कर्स को सपोर्ट नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये कंपनी में मैनेजर की पोस्ट पर हैं, लेकिन ये सपोर्ट तो करते हैं दोस्तों इन वर्कर्स को ही। अब दोस्तों इन फ्रांसिस अंडरवुड की जो एक पत्नी है जिनका नाम एनिड अंडरवुड है, वो कंपनी में काम नहीं करती हैं, तो इसी वजह से वो एनिड अंडरवुड जो है फैक्ट्री में काम कर रहे वर्कर्स को अच्छे से सपोर्ट करती हैं। दूसरी तरफ दोस्तों फैक्ट्री के मजदूर और डायरेक्टर्स के बीच में एक मीटिंग बुलाई जाती है। कहां पर दोस्तों? फ्रांसिस अंडरवुड के घर पर एक मीटिंग बुलाई जाती है। किस किस के बीच में दोस्तों? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के और वर्कर्स के बीच में एक मीटिंग बुलाई जाती है। मजदूरों के लीडर जो हैं दोस्तों जिनका नाम डेविड रॉबर्ट्स हैं वो भी इस मीटिंग में होते हैं और जॉन एंथनी और बाकी के बोर्ड्स ऑफ डायरेक्टर भी इस मीटिंग के अंदर होते हैं। मजदूरों की तरफ से दोस्तों डेविड रॉबर्ट्स सारी शर्तों को कंपनी के board of director John Anthony के सामने रखते हैं। जॉन एंथनी भी दोस्तों एक बहुत ही ज्यादा अड़ियल इंसान है, वो डेविड रॉबर्ट्स की किसी भी शर्त को मानने से इनकार कर देते हैं, लेकिन बाकी के जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं वो ये समझते हैं कि जॉन एंथनी को डेविड रॉबर्ट्स की कुछ शर्तें मान लेनी चाहिए ताकि मजदूरों का भी कुछ भला हो और हमारी कंपनी भी आगे चलती रहे। लेकिन जॉन एंथनी ऐसा नहीं करते, वो डेविड रॉबर्ट्स की किसी भी शर्त को नहीं मानते और ये मीटिंग खत्म कर दी जाती है। दोस्तों कंपनी के जो बाकी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं, बाकी के जो लोग हैं, वो जॉन एंथनी के इस रवैये से बहुत ही ज्यादा परेशान हैं। कंपनी के मैनेजर फ्रांसिस अंडरवुड एक रिपोर्ट बनाते हैं जिसमें वो ये दिखाते हैं कि इस हड़ताल के चलते वर्कर्स के घर में किस तरह की समस्याएं उत्पन्न हो रही हैं, उनको किस किस मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा है। लेकिन जॉन एंथनी के ऊपर दोस्तों इस चीज का कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। दोस्तों इस हड़ताल को खत्म करने के लिए साइमन हार्नेस दोस्तों कुछ शर्तें बनाते हैं अपने पास से ही, जो शर्तें डेविड रॉबर्ट्स की शर्तों से कुछ आसान हैं। अब दोस्तों ये साइमन हार्नेस जाते हैं किसके पास, जॉन एंथनी और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जो लोग भी हैं जो फैक्ट्री को चला रहे हैं, इन सभी के पास जाते हैं और अपनी शर्तों को रखते हैं। बाकी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जो हैं दोस्तों साइमन हार्नेस की शर्तों को मान लेते हैं, लेकिन जॉन एंथनी इनकी शर्तों को नहीं मानते। वो कहते हैं कि मैं कुछ दिन बाद इन मजदूरों की कमर को तोड़ दूंगा और इन्हें बिना शर्त मनवाए हमारे पास काम करने वापस आना ही पड़ेगा। तो दोस्तों ये साइमन हार्नेस जो हैं वहां से फैक्ट्री से वापस आ जाते हैं और ये आ जाते हैं किसके पास दोस्तों, इन वर्कर्स के पास आ जाते हैं और इन वर्कर्स से आकर कहते हैं कि कंपनी से मैंने बात की है, कुछ शर्तों में मैंने बदलाव किया है, लेकिन जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं या फिर जॉन एंथनी हैं जो चेयरमैन ऑफ बोर्ड हैं, उन्होंने आपकी किसी भी शर्त को मानने से इनकार कर दिया है। अतः मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप अपने अपने काम पर वापस लौट जाएं, क्योंकि आपके घरों की स्थिति बहुत ही नाजुक होती जा रही है। तो दोस्तों डेविड रॉबर्ट्स जो हैं ये भी बहुत ही अड़ियल इंसान है, जिद्दी इंसान हैं। ये सारे के सारे वर्कर्स को दोस्तों समझाते हुए कहते हैं कि हमने इतने दिन से मेहनत की है, हम भूखे प्यासे इस हड़ताल को कंटिन्यू कर रहे हैं, अब हम अपनी बात को बिना मनवाए काम पर वापस लौट जाएं ये तो सही नहीं होगा। जब हमने इतने दिन तक मेहनत कर ली है तो हम क्यों ना अपनी इस बात को मनवा कर रहें। तो दोस्तों ये डेविड रॉबर्ट्स की बात को ये वर्कर्स मान लेते हैं। दूसरी तरफ दोस्तों डेविड रॉबर्ट्स की पत्नी जो है जिसका नाम है एन एनी रॉबर्ट्स, इसकी हालत बहुत खराब है। इसकी हालत इतनी गंभीर है कि अब ये और ज्यादा भूख को बर्दाश्त नहीं कर सकती। दोस्तों ये एनी रॉबर्ट्स जो है इसकी हालत भूख की वजह से बहुत खराब है। अब इसके घर में खाने पीने के लिए कोई भी पैसा या फिर कोई भी खाने की वस्तु दोस्तों नहीं रह गई है जिससे ये अपना पेट भर सके, और इसके घर में कोई भी पैसा अब नहीं है जिससे ये कोई भी सामान खरीद सके। अब दोस्तों इस एनी रॉबर्ट के बारे में दोस्तों पता चलता है किसको, इसकी पुरानी मालकिन एनिड अंडरवुड को। एनिड अंडरवुड के यहाँ पर ये एनी रॉबर्ट्स जो है दोस्तों पहले काम करती थी। तो दोस्तों ये एनी एनिड अंडरवुड जाती है किसके पास, एनी रॉबर्ट्स के पास जाती है और इसके लिए कुछ खाना लेकर जाती है और इसकी सहायता के लिए कुछ पैसे भी लेकर जाती है। लेकिन ये डेविड रॉबर्ट्स दोस्तों एनिड से कोई भी मदद लेने से मना कर देता है। तो दोस्तों ये एनिड अंडरवुड डेविड रॉबर्ट्स को समझाते हुए कहती है कि तुम्हारी पत्नी की हालत यानी कि एनी रॉबर्ट्स की हालत जो है वो बहुत खराब है, तुम्हें मेरी बात माननी चाहिए और तुम्हें इस हड़ताल को खत्म करना चाहिए, और मैं एक दोस्ती के नाते एनी रॉबर्ट्स की मदद कर रही हूं, ना कि मालकिन के नाते कोई मदद कर रही हूं। तो दोस्तों इसमें डेविड रॉबर्ट्स कहता है कि जॉन एंथनी ही इस सारे काम को करवा रहे हैं, जॉन एंथनी की वजह से ही ये हड़ताल जो है चालू है, मैं जॉन एंथनी की बेटी एनिड से कोई भी हेल्प नहीं लूंगा। तो दोस्तों ये डेविड रॉबर्ट्स जॉन एंथनी की बेटी एनिड अंडरवुड से कोई भी मदद नहीं लेते हैं। दूसरी तरफ दोस्तों साइमन हार्नेस जो कि एक यूनियन ऑफिसर हैं, वो एक बार फिर से मजदूरों से मिलते हैं और उन्हें समझाते हैं कि तुम लोगों की हालात देख रहे हो कि तुम लोगों की हड़ताल की वजह से क्या हालत हो गई है। कुछ मजदूर तो इस हड़ताल को खत्म करना चाहते हैं, लेकिन डेविड रॉबर्ट्स ने उन्हें रोक रखा है। साइमन हार्नेस उन्हें बताता है कि मैं जानता हूं कि तुम लोगों की कुछ शर्तें हैं, मैंने उन शर्तों में कुछ बदलाव किए हैं, लेकिन वो शर्तें भी आपके ही हित में होंगी। लेकिन हाँ, वो शर्तें इतनी हित में नहीं होंगी जितनी डेविड रॉबर्ट्स की हैं। डेविड रॉबर्ट्स की जो शर्तें हैं वो इतनी कठिन हैं जिन्हें जॉन एंथनी नहीं मानेगा, लेकिन साइमन हार्नेस ने कुछ शर्तें ऐसी बनाई हैं दोस्तों जिन्हें कंपनी मान भी सकती है। तो कुछ मजदूर दोस्तों तैयार हो जाते हैं साइमन हार्नेस की शर्तों को मानने के लिए कि ये शर्तें अगर कंपनी मान ले तो हम अपने काम पर वापस लौट जाएंगे। लेकिन दोस्तों ये जॉन एंथनी तो साइमन हार्नेस की शर्तों को मानने के लिए भी तैयार नहीं है। तभी दोस्तों वहां पर डेविड रॉबर्ट्स आ जाता है। डेविड रॉबर्ट्स आकर ये सारी बातें सुनता है और मजदूरों के सामने एक भाषण देता है, बहुत ही इफेक्टिव भाषण देता है। ये एक अच्छा भाषण देने वाला व्यक्ति है, ये एक भाषण देता है मजदूरों के सामने और इन्हें फिर से कन्विंस कर लेता है कि हमें जो है ये हड़ताल कंटिन्यू करनी चाहिए। थोड़ी ही देर बाद दोस्तों वहां पर एक औरत आती है और डेविड रॉबर्ट्स को आकर बताती है कि डेविड रॉबर्ट्स की पत्नी एनी रॉबर्ट्स जो है उसकी डेथ हो गई है भूख की वजह से। तो दोस्तों ये डेविड रॉबर्ट्स जो है बहुत दुखी होता है, लेकिन वो फिर भी वर्कर्स को समझाता है कि हम लोगों को ये हड़ताल कंटिन्यू रखनी है। ये वर्कर्स दोस्तों सोचते हैं कि जो दुख भरी घटना आज डेविड रॉबर्ट्स के साथ हुई है वो घटना हमारे साथ भी हो सकती है, इसलिए हमें इस हड़ताल को खत्म कर देना चाहिए। तो दोस्तों ये वर्कर्स जो हैं ये क्या करते हैं दोस्तों, ये साइमन हार्नेस की जो शर्तें हैं उनको मानने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो दोस्तों साइमन हार्नेस क्या करता है, ये मजदूरों की तरफ से जाता है किसके पास दोस्तों, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के पास जाता है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स से जाकर बात करता है कि जॉन एंथनी इन शर्तों को मानने के लिए तैयार नहीं है, लेकिन मजदूर जब आपकी ये शर्त मान रहे हैं तो हमें ये शर्त माननी चाहिए। अब दोस्तों ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जो हैं जॉन एंथनी के खिलाफ जाकर ये सारी की सारी साइमन हार्नेस के द्वारा दी गई शर्तों को दोस्तों मान लेते हैं। अब दोस्तों इन शर्तों में से साइमन हार्नेस की शर्तों में एक शर्त ऐसी भी है कि जॉन एंथनी को जो है अपने पद से इस्तीफा देना पड़ेगा। अब सारे के सारे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जो हैं इस जॉन एंथनी के खिलाफ हो गए हैं। अब इस जॉन एंथनी को अच्छे से पता चल गया है कि यदि इसने ये बात नहीं मानी तो जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं वोटिंग करेंगे और मुझे कंपनी से निकलवा देंगे। तो जॉन एंथनी जो है अपने पहले ही इस्तीफा दे देता है और वहां से चला जाता है। अब दोस्तों ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जो हैं साइमन हार्नेस की सारी शर्तों को मान लेते हैं। सारे के सारे वर्कर्स भी खुशी-खुशी अपने काम पर लौट जाते हैं। अब इस हड़ताल को खत्म कर दिया जाता है। इसी के साथ दोस्तों जॉन एंथनी जो कि एक बहुत ही ज्यादा जिद्दी इंसान है, उन्हें कंपनी अलग कर देती है। दूसरी तरफ जो मजदूरों के लीडर जो जिद्दी इंसान है डेविड रॉबर्ट्स, उन्हें भी दोस्तों सारे मजदूर अलग कर देते हैं। पहले तो ये दोनों एक दूसरे से घृणा वाली नजर से देखते थे, लेकिन अब ये एक दूसरे को रेस्पेक्ट की नजर से देखने लग गए हैं, क्योंकि ये दोनों ही अपने अपने काम के लिए सच्चे रहे, ये दोनों अपनी अपनी बात पर अड़े रहे। लेकिन कंपनी ने जॉन एंथनी को और डेविड रॉबर्ट्स को दोस्तों वर्कर्स ने अलग कर दिया। अब ये दोनों एक दूसरे को रेस्पेक्ट की नजर से देखते हैं। इसी के साथ दोस्तों ये स्ट्राइक भी पूरी तरह से खत्म हो जाती है, वर्कर्स अपने काम पर लौट जाते हैं और ये कहानी दोस्तों यहीं पर खत्म हो जाती है। I hope दोस्तों ये कहानी आपको समझ में आई होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।